हाई गाईज, स्वागत आपका माई स्टेडी दोश यूटूब चैनल पर सो फ्रेंज, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हाउ टू क्रेक, अब है क्या क्रेक करने वाले हो आप से मिलो इतना तो आपको पताई होगा हर तीसरा बंदा मुझसे यही पूछता है सर में के वीडियो ओन हाउ टू क्रेक, वाट क्रेक, क्या क्रेक करने वाले हो आई सब बोलते हैं कि सर एरफोस का जो एक्स वाई ग्रूप है नेवी का जो डबल ए ऐससर है इनमें क्या करें कि हम लोग पास हो जाएं और बिल्कुल आसानी सी और बिल्कुल आप ये कर सकते हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि बहुत से लोग करते हैं तो आप भी कर सकते हैं लेकिन वो लोग क्या करते हैं और आप लोग क्या करते हैं पहली बात आप सभी लोग उने form apply कर दिया है ठीक है तो अब आपको उसके लिए मेहनत भी जरूर करना होगा अगर आप इतना सोचते हैं कि मैंने form apply कर दिया last के 10-15 दिन मैं पढ़ लूँगा और उसके बाद मेरा selection हो जाएगा तो आप बिल्कुल गलत सोचते हैं इतना आसान competition नहीं होने वाला है अगर मैं बात करूँ यहां पर इस बार के competition की जो exam अभी आपका होने वाला है सब्तमबर में तो इसके लिए guys आपका लगबग कितने form आपको apply कर दिये होंगे आपको अंदाजा भी नहीं होगा form की मैं बात करूँ तो लगबग 5,000,000 और 15,000 form आपके लगबग apply हो चुके हैं पांस लाग 15,000 और यह बहुत बड़ी amount है एक तरह से आप देख सकते हैं और इसके लिए आपको कितने post मिलेंगे minimum मान लेजिए 3,000,000 ठीक है इतने post लगबग आपको मिलेंगी ज्यादा भी हो सकते हैं कम भी हो सकते हैं मैं कुछ नहीं बता रहे हैं लेकिन एक expected मान रहे हैं क्योंकि average इतना ही सभी लोग इसके बारे में बात करते हैं तो अपन लोग भी इसी को base मनाते हैं और इसी के बार सब्कुल भी नहीं क्योंकि सभी लोग यहीं सोच के डरते हैं कि पांच लाग से लड़ना है आपको लड़ना पांच लाग से नहीं आपको खुद से competition लखना है कि कभी मत सोचना कि वह बंदा ऐसा कर रहा है तो मुझे भी ऐसा करना से है बिलकुल नहीं आपका माइंड अल सबसे पहले तो मैं आपको बता दो कि एक्स क्रूप के अंदर आपको 70 questions मिलते हैं इसमें से 25 आपको physics से मिल देते हैं और 25 आपको math से मिल जाते हैं और 20 questions आपको मिल जाते हैं English से सभी के अंदर आपको एक-एक मार्का एक-एक question मिलता है उसके अंदर इस बार negative marking भी हो गया ह इनकी 1 by 4 आपका negative marking हो जाए रहा तो इसके बाद में आपको कितने number लाने होगे तब आप इसके लिंदर qualify हो पाएंगे सबसे पहले तो मैं बात करूँ कि सभी के अंदर minimum 10-10 number लाना आपको जरूरी है इनके अगर आप 25 में से 10 number इन में minimum ला रहे हैं 10 number इसमें लाके रहे हैं तो 70 में से 30 number तो आपको minimum लाने है 30 ओर अगर आप ज़्यादा कम ला रहे हो तो बात नहीं है लेकिन इसमें minimum marking है इनके इतना तो आपको इसमें score करना ही होगा चाहिए आप इसमें ज्यादा कर ले उसके बाद आपको top clear करते हैं तो आपको हो जागा लेकिन इसमें अपना इ ज्यादा लाने की कोशिस करें अगर आप target करते हैं 50 तब जाकि आपका score बनेगा 40 के असपास और फिर आपका toffee के लिए अगर पाएंगे तो target कितना बनाना है आपको target ऐसा करो कि आपको हमेशा 50 प्लस लाना है देखिए आप लोग कुछ मोक्तेर्स देते होंगे उसमें करास होने की ज़रूत नहीं है क्योंकि actual में होता क्या है कि उन पर पर्स में आपका इतना score actual में नहीं बन पाता है लेकिन जब आप एक्जाम देने जाते हैं तो आप एक्दम concentrate रहते हैं उस exam के दोरण और आप अच्छा score पर पाते हैं कुछ यहां पर बहुत अच्छा score करत हैं सबका अलग-अलग mindset है सबका अलग-अलग condition के अंदर अलग-अलग माइन काम करता है कि मेरा माइन कुछ और करता है मून का माइन कुछ और करता है ठीक है तो आपको यह बिल्कुल नहीं समझना अब सबसे पहले हम बात करते हैं physics से आपको 25 क्यूशन मिलेंगे सबको problem हो हो जाओ उसके बाद मैं math machine number लिया हूँ है English machine लिया हूँ हुआ कुछ candidate का ऐसा भी होता है कि physics ऐसी होती है तो average माने तो आपको कम से कम 20 क्यूशन इसमें attempt करने की अदत बनानी चाहिए अगर आप 5 क्यूशन भी कर रहा है क्योंकि आपको इसके लिए 20 मिनिट का time मिल रहा है 20 मिनिट में आपको 20 क्यूशन तो इसके लिए attempt कर नहीं है इस बार आप छोड़ भी सकता है क्योंकि negative marking है तो कुछ 5 क्यूशन को ऐसे target बनाएगा जो आपको छोड़ने पड़ेंगे अगर आप नहीं छोड़ेंगे तो negative में जाएंगे हो सकता है एक दो क्यूशन आपके सही ह नमबर आपके आजाने चाहिए इस ततना target आपको रखना है तो इतना अगर आप physics में कर लेता है सेम कंडिशन आपकी maths में लागो होती है 25 क्यूशन होते है कुछ का math होता है कुछ का physics होता है कुछ का दोनों होता है उनको बहुत benefit होता है इस बात का ठीक है तो यही target आपको रखना है कि इसमें भी आपको 15 लाने है अगर आप इसमें 15 ला रहे हैं उसमें भी 15 ला रहे हैं 30के हो गया है अब आप घो है दूसरों नंबर आपने यहां पर बना लिया और इंग्लिस में देखे थोड़ा सा क्या होता है कि आपको वो कैबले स्टोंग करना होता है कुछ ग्रामर का पोशन है और इतना हाई लेवल का इंग्लिस मुझे नहीं जाता है और आपके पास में इसके लिए भी 20 मिनट है और 20 मिनट के साथ में आपको 20 क्यूशन मिल रहा है और इंग्लिस को करना बहुत आसान है अगर आपको इंग्लिस अच्छे से आती है तो ठीक है तो इसके अंदर आप 15 प्लस स्कोर करते हैं तो 45 प्लस स्कोर आप यहां पे कर पाएंगे और इस बार आप कि आधार पर आपकी मारेट लिस्ट बनती है वह बात अलग है कि अगर आप एंची सी रखते हैं तो उसके लिए भी आपको मार्क्स ले जाते हैं तीन मार्क्स चार मार्क्स और पांस मार्क्स किस बैसेश पर मिलते हैं ए वाले को तीन मार्क्स बी वाले को चार मार्क्स और C वाले को लेकिन यह phase 1 के लिए नहीं दिये जाता है जब आपका final merit बनेगा उस time में यह marks आपके add होंगे अगर आपका ऐसा होता है कि cutoff जा रहा है phase 1 के लिए 30 मान दो और आपके marks आ रहे हैं 25 और आपके पास NCCC certificate है तो यह जूड के आपको cutoff clear करा देगा ऐसा बिलकुल नही है यह आपको तो फायदा करेगा जब आप medical clear कर लेंगे और उसके बाद में final merit जा रहा है आपका 35 और आपके marks फिर 30 बन रहे हैं तो आपको 30 plus 5 होके आपका merit में आपको कर देंगे तो यह आपका final में जुड़ता है तो यह जहां रखते हैं आपको उसके बाद मैं बात करूँ एस सो पी एफ यह होता है ठीक है तो यह आपको benefit देता है इसके बारे में मुझे ज्यादा धान करी नहीं है लेकिन यह भी benefit आपको देता है इसमें भी कुछ ना फाइनल मेरिट लिस्ट में एड होते हैं उसके अभी बता नहीं है अगर पता होगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा तो इसके भी marks यहां पे आपके एड होते हैं तो इसका भी फायदा मिलता अगर आप है तो आपको जरूर नहीं का मितलब है कि अगर आपके father workforce में है तो रागा के लिए ठीक है रागा क्या होता है बार बार आप लोग पूछते हैं reasoning and general awareness ठीक है उसी बाद में 20 question आपके होते हैं English के लिए ठीक है और इसका syllabus आपको जरूर देख लेना है syllabus तो actually में आपको सभी का देखना है उसी के according पढ़ना है ठीक है तो यह आपका हो गया है 30 question आपके रागा के और 20 question है English के 10 नमर तो इसमें minimum लाने है 15 minimum इसमें लाने है क्योंकि यह तो लाने ही जरूरी है यह तो required है ठीक है minimum marks है 50% physics के अंदर 10 ही लाने है 25 में से उसमें 50% का लफड़ा नहीं है साड़े बारा बनते हैं लेकिन वहां पर 50% ही 10 नमर ही required किये जाते हैं लेकिन यहां पर 15 किये जाते हैं रागा में और 15 आप नहीं लाएंगे तो आपका कोई काम नहीं होने वाला है यहां बात करते हैं कि इसमें आपका 15 plus 10 मिला के 25 तो हो गया 25 में तो कुछ होने वाला नहीं है cut up तक भी आप पहुंचेंगे नहीं तो यहां पर 50 marks आपका total paper हो और आपको इसके लिए मिलता है पूरे 45 मिनट ठीक है तो यहां पर आपको कैसे करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या सोचना होगा कि आपके 30 क्यूशन है 30 में से आपको 25 तक वही attempt करने होगे 25 में से आपको कम से कम negative marking है इस बार इसलिए मैं बात कर रहा हूं तो क में बात म Deputyव गारे तो आपको जैंगे ही तो आपको सीलेक्शन हो जाएंगा लिकिन इसमें भी थोड़ा सा आपि करने की कोशिश कीजिएगी कि प्लास वन एप्लास वन इसमें भी कर सकता है या इसमें भी कर सकते हैं तो चीले거든 दो तक आप अगर कोशिस हो सके इस बार के लिए बात कर रहा हूं तो आप लाने की कोशिस कीजेगा बगी कोशिस पर आपको पूरा ही करना है अगर आप 50 में 50 ला सकते हैं तो अची बात है लेकिन मैं उन कंडिरेर्स के बात कर रहा हूं अभी भी यह सोच रहे हैं कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं तो अब बात आती है आपके पास में कि आपके पास में अगर आप 38 तक पहुंच गये हैं उसके बाद में भी आपको NCC है तो वह NCC के बारे में पहले बता सुकूं वह आपको last में profit देगा अभी नहीं देगा ठीक है उसके बाद में आपके seven questions होते हैं आपके gs के general science और general awareness दोनों आते हैं इसके अंदर उसके बाद में आठ questions आपके आते है quantitative aptitude ठीक है तो इसके लिए आपको maths के जो questions आते हैं आठ questions इनको एक भी नहीं छोड़ना है math आप इतना strong कर लेजिए कि सारा के सारा question कर लें इसके बाद reasoning में भी आपको एक question नहीं छोड़ना है दिक्कत आपको होगा GS में GS के अंदर आपका क्या क्या आएगा यह मैं आपको बताता हूं तो आपको पूरा क्या जाता है तो उसके बाद में क्या बचा आपके पास में तीन क्यूशन में से आपको एक क्यूशन हिस्ट्री से मिल जाता है और है क्यूशन आपका जोग्रफी से मिल जाता है ठीक है उसके बाद में आपके पास में एक क्योशन बचा और एक क्योशन आपका कभी-कभी कंप्यूटर से पूश ले जाता है या एक क्योशन को कभी कुछ किसी section में add कर देगा या तो science से ज्यादा कुश लेगा ये history से दो क्योशन हो जाएंगे या इस ज्यादा chem कोता है तो आपके लिए इंपोर्टेन्घी्स यह नहीं है कि आप्ट ज्यादा पढ़िए क्योंकि क्योंकि एक क्योसस ना है और हो सकता है आप जıtना पढ़ों उससे भी वह क्योशन ना जालने हैं कि उसमें आपको रिजिनिंग के अंदर जो 15 कुछ नहीं चोड़ना है जितना बन बारा हो सकता है कि कुछ लोगों को दिक्कत हो तो उन लोगों को त्यारी है वो पूरे अटेम्ट करेंगे क्योंकि अगर कुछ नहीं करोंगे तो आपका स्कूर कहन से बनेगा उसक इसके बाद में जनरल एवेरनेस के बारे में मैंने सारी चीज़े बता दी तो अब आपको क्या लग रहा है कि अगर 38 का स्कूर अगर इस बाद कर लेंगे तो आपका हो जाएगा बिलकुल अगर आप इतना स्कूर कर पा रहे हैं वाई ग्रूप के लिए तो आप यहां पे स सकते हैं अपने अपको लेकिन इस से कम आप नहीं मानेंगे अपने आपको सेफ जोन के अंदर ठीक है अब यह तो हमारा हो गया फेज वन की सारी प्रोसेस फेज टुमें तो मैं बार बार आपको बहुत बार बताश चुक्त हों कि क्या प्रोसेस आपका होता है उसके बाद मेडिकल होता है और उसके बाद आपका अесर फाइनल मेरेट लिस्ट और फाइनल मेरेट लिस्ट के कुछ पांसा दिन बाद में आपको जोनिंग मिल जाते हैं आपको मैल पे सेजरी सेजरी सेंड नहीं कर जाते हैं और वहां पे ऐसी स gather कर दी जातें तो वहां से आपको सेलेक्शन प्रोसेश था हमारा इंडियन एरफोस का एक्स और वाई ग्रूप का ठीक है तो आई होप आप सभी लोगों के लिए सारा समझ में आ गया होगा कि आपको कहां पे लेना है अब एक बात और करना चाहूंगा मैं आपके लिए कि आप स्टडी कितने टाइम कर रहे है कितना आप अपने आपको सफिशन मान लें और थोड़ा सही भी बात करना चाहूंगा कि आपको कहां से पढ़ना है और क्या पढ़ना है चलिए अभी बात कर लेते हैं ठीक है सबसे पहले तो आप लोगों को कम से कम यह समझ लीजेगा अगर आप एक्स गूरूप की कर रहे हैं इंग्लिस अगर आप एक आवढ भी पढ़ रहे हैं तो आपके लिए सफिशेंट हो जाएगा LAST में आप इसको इंक्रिश कर सकते हैं कि अगर आपको इंग्लिस तो थोड़ा और तो हम कर सकते हैं कि यूदंधिす नहीं होते हैं फिजिक्स में में अपको इज़े axes खें बिना या practice के बिना कम time में soul करना आसान नहीं हो पाता है यह आपको बहुत ज्यादा देहान रखना पड़ता है तो अगर आप मान सकते हैं कि अगर आप 5 घंटे कम से कम पड़ रहे हैं तो आप अपने आपको safe zone में मान सकते हैं कि मैं तयारिक कर रहा हूं इस exam के लिए इस competition मे कोई बड़ी बात नहीं है सभी लोग भीड़ के सा होता है उसके बाद हम वाई वुग्रूप के लिए बात करूं तो वाई में भी आपका reasoning general awareness है और English है इसके लिए कम से कम आपको चार घंटे पढ़ना है ठीक है यह तो सिर्फ आपका यह हो गया कि छोड़ी से ना पढ़ में करन करना है उसके लिए आप बात करेंगे कि सेर्फ प्रेक्टिस मं से करनी होती है यह जाता है कि आपकी अगर आप कुछ पी तो इस हैरो बिस किशन आहिसे कर पाई और वह और वहू भी तरफ से उस से खतम हो जाता है आपको लगता है कि यार मैं नहीं कर पाऊंगा लेकिन आपको यही तो सोचना है कि मैं कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा तब बिल्कुल कर पाएंगे टाइम दीजिए अपने आपको थोड़ा सा तो वक्त जरूर लगता है सभी चीज़ों को करने में, लेकिन जब इंट्रेस्ट राजाता है न तो उसके बाद सारी चीज़े करने में बहुत अच्छी लगती है, और बहुत यासान भी लगने लग जाती है, ठीक है, तो उसके लिए मेहने तो आपको करना ही पड़ेगा, अ मैं थोड़ा बहुत इसके बारे में जानकरी रखता हूं और थोड़ा बहुत देखने कल चीजे भी आपको जानमगरी होनी चाहिए कि अगर इसके आसपास कुछन बनता है तो मैं कैसे गुमा कि कैसे भी पूंच सकता है उसको कैसे अंसर दे दूँगा ठीक है एक चीज यह भ 50% आपके चांस हो जाएंगे एक क्यूशन का सही होने का लेकिन अगर आप चार उप्शन में से एक भी नहीं हटा पा रहे हैं तो उसके बाद आपका सिर्फ प्राइविल्टी आपके है जो प्रायक्ता है वो कितनी है 25% और 25% 50% का आदाई होता है तो यह भी बड़ी बात ह आप क्यूशन में देखते हैं कि चार उप्शन में यह अगर आपको लगता है यह तो बिलकुल नहीं होगा तो उसको अटा यह पहले उसके बाद सोची कि एक उप्शन और कम से कम-बेट कर चूँ दो और आपको कोशिष करनी है कि इस तरह से उप्शन के भी जाएं कई कि इसे होते हैं जहादा टफ होते हैं उनमें आपको थोड़ा से दिमाग लगाने की जगर होती है एक्जामनेर खुद इसको पताना चाहता है कि आप इसको कैसे हंडल कर रहे हैं बहुत ज्यादा लेंदी कुछ ऐसा बनाएगा और वह बिल्कुल आसानी से अगर आप क्यूशन क कर भी रहें तो कोई दिख करते हैं आप जब अग्जाम है आपका उससे 15 दिन पहले भी आप प्रक्टी सेट कर रहे हैं तो भी आप उसके लिए सफिशेंट मान सकती है अपने आपको लेकिन तब तक आपको यह 15 दिन सेफ रखने हैं और उनमें सिर्फ प्रक्टी सेट पर जह तो आपको कम से कम यह सोच रखनी है कि मैं एक्जाम तो क्लियर कर ही लूँगा इसमें कोई दोराय नहीं है तो कम से कम इस पोजिटिविटी के साथ में आप काम करेंगे तो आप डेफिनेट हैं कि आप इस बात को कि एक्जाम आपका जरूर निकलेगा 100% निकलेगा तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही I hope आप सभी लोगों को काफी फोजिटिविटी मिले होगी इस वीडियो से यह आपको ज्यादा फाइदा मिला है तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि यह लाइक जो है ना यह मेरे को बहुत जरूरी है जिसे आप लोगो होना कि हाँ मुझे लोग पसंद कर रहे हैं तो मुझे खुशी मिलती है तो आप भी मेरे साथ खुश रहे हैं और लाइक जरूर कियेगा ठीक है उसके बाद अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी साथ जो पास में बैल आइकन बना जरूर करिएगा रिप्लाई जरूर मिलेगा आपको ठीक है सु मिलते हैं तैंक्स यू सामस और शेयर कर देना दोस्तों के साथ सारा का सारा ताकि सब को पता चल रहा कि कैसे क्या प्रेंड़ा है ओके तिंक्यू सुमस्च बाइबाए ठीक क्यार ओल्दा वेस्ट